जो mode है, जैसे हमने क्या किया, mean किया, median किया, और उसके बाद में आता है mode. central tendency के ये तीन बहुत ही फेमस एवरेजेस हैं, है सारी ये एवरेजेस ही, चाहे हम mean की बात करें, median की बात करें, चाहे mode की बात करें, ऑल these are averages, ठीक है। बट ये सबसे फेमस एवरेजेस हैं central tendency के हिसाब से, और ये एग्जाम में इनमें से काफ़ी सारे क्वेश्चंस बनते हैं। या तो mean का क्वेश्चन बन सकता है, median का बन सकता है, mode का बन सकता है। हमने mean और median को समझा भी, अब हम mode की बात करते हैं। भैया mode है क्या? तो देखो, mode जो वर्ड है ना, ये इंग्लिश वर्ड है ना, इंग्लिश वर्ड है, ठीक है। इंग्लिश में इसको हम बोलते हैं mode, हिंदी में बोलते हैं बहुलक, ओके। और अंग्रेजों ने जो ये शब्द लिया है वो लिया है फ्रेंच लैंग्वेज से। कहां से? फ्रेंच। फ्रेंच लैंग्वेज में एक वर्ड था ला mode, और इस वर्ड का मतलब था फैशन से रिलेटेड। ला mode, इसका जो वर्ड है ये ला mode, इसका इसका जो रिलेशन है वो फैशन से है, यानी कि ऐसी कोई चीज जो बहुत ज्यादा चल रही हो, है ना, जो फैशन में हो, जिसकी डिमांड बहुत ज्यादा हो, ओके। अब यहां पर mode समझ गए किस चीज से लिया हुआ है, तो mode का मतलब यहां पर यह है कि जो आपकी एक्स वैल्यू दे रखी होगी, क्वेश्चन के अंदर आपको एक्स वैल्यू दे रखी होगी, है ना, तो एक्स वैल्यू जो भी दे रखी है, जैसे टू है, फोर है, सिक्स है, एट है, है ना, थ्री हो गया। अब यहां पर एक्स वैल्यू के अंदर सबसे ज्यादा कौन सी एक्स वैल्यू की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, यानी कि कौन सी वैल्यू सबसे ज्यादा बार रिपीट हुई है, वही जो सबसे ज्यादा फैशन में होगी, जो सबसे ज्यादा प्रचलन में होगी, जिसकी सबसे ज्यादा डिमांड होगी, ठीक है। तो किस एक्स वैल्यू की सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है, जिस एक्स वैल्यू की सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है वह आपका mode है। तो mode को डायरेक्ट फ्रीक्वेंसी से जोड़ा जाता है कि कौन सी चीज सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रही है, जो सबसे ज्यादा बार रिपीट हो रही है वही चीज सबसे ज्यादा फैशन में है, प्रचलन में है, उसकी सबसे ज्यादा डिमांड है, वही हमारा mode है। हिंदी में बोलते हैं बहुलक, जो बार बार रिपीट हो रहा है, जो संख्या बार बार रिपीट हो रही है, जो डेटा बार बार रिपीट हो रहा है, वो हो गया हमारा बहुलक यानी कि mode. तो mode का मतलब आपको समझ में आ गया होगा। अब हम समझते हैं ये जो mode है इसका कैलकुलेशन कैसे करना है। तो आपको हमेशा से पता ही है। सबसे पहले एक चीज और, mode जो है इसका सिंबल क्या है, इसका है जेड, है ना। हमने तीन चीजें करी है, जैसे mean, mean का सिंबल मैंने क्या बताया आपको, एक्स बार। फिर किया हमने median, उसका सिंबल क्या था एम। अब हम कर रहे हैं mode, इसका सिंबल क्या है जेड।
तो ये जेड अब बोलूंगा मैं, है ना, mode की जगह हम यूज करेंगे जेड वर्ड, ठीक है, ये सिंबल है इसका। अब ये mode कैसे कैलकुलेट करते हैं, तो जैसे बेटा हम mean median कैलकुलेट करते थे तो हमारे सामने तीन तरह की सीरीज आती थी, individual series, discrete series, continuous series. तो यहां पर भी तीन तरह की सीरीज होगी और उन तीन तरह की सीरीज के अंदर कैसे mode कैलकुलेट किया जाता है वो मैं आपको सिखाता हूं। सबसे फर्स्ट आता है हमारा individual series. Individual series, individual series में आपको पता है ओनली दे रखा होता है आपको एक्स, आपको क्या दे रखा था, एक्स। फॉर एग्जाम्पल के लिए आपको जो क्वेश्चन दे रखा है उसमें कुछ इस तरीके से डेटा दे रखा है, मान लेते हैं ये क्वेश्चन है, ठीक है, और इसमें आपको एक्स की वैल्यू दे रखी है, आपको दे रखा है फोर, फिर three, four, six, seven, ten, nine, four, three, one. अब ये आपको डेटा दे रखा है। तो सबसे पहले बेटा आप इसमें अगर mode कैलकुलेट करना है तो आप एक मेथड है इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन मेथड बोलते हैं mode को कैलकुलेट करने का। इंस्पेक्शन मेथड के अंदर ये होता है कि आप खुद देख लो ना, यहाँ पर फटाफट से इंस्पेक्ट कर लो कि कौन सा डेटा बार बार रिपीट हो रहा है, क्या फोर कितनी टाइम आ रहा है, फिर देख लो थ्री कितनी टाइम आ रहा है, सिक्स कितनी टाइम आ रहा है। जो डेटा सबसे ज्यादा बार जो वैल्यू रिपीट हो रही है वो हो जाएगा हमारा mode. तो ऐसे इंस्पेक्शन से भी आप निकाल सकते हो। यहां साफ साफ दिख रहा है फोर जो है one two three time repeat हुआ है, थ्री जो है वन और टू टाइम रिपीट हुआ है। इसके अलावा six one time, seven one time, nine ten और नाइन वन टाइम और वन भी वन टाइम हुआ है। तो सबसे ज्यादा कौन सा डिजिट जो है वो रिपीट हुआ है, फोर। तो फोर हमारा क्या हो गया mode. ये मैंने इंस्पेक्शन से निकाल दिया, देख के पता लग रहा है। अगर डेटा बहुत ज्यादा है और देख के आप पता नहीं लगा पा रहे हैं तो फिर आप इंडिविजुअल सीरीज को डिस्क्रिएट या कंटिन्यूस सीरीज में कन्वर्ट करके फिर भी mode निकाल सकते हैं। या फिर आप इसको क्या करें, असेंडिंग ऑर्डर में जमा दे इसको, यानी कि सबसे पहले क्या आ गया हमारा वन, असेंडिंग ऑर्डर में जमाएंगे तो वन, ठीक है। अब वन देखो कितनी बार रिपीट हुआ है सर, वन तो एक बार ही हुआ है, ओके। फिर है हमारा वन के बाद में टू है नहीं, फिर है थ्री, ओके थ्री थ्री एक ये रहा, फिर थ्री एक ये रहा, तो थ्री आ गया दो बार, ये देखो, ठीक है। फिर है फोर, फोर वन टू थ्री, तो फोर फोर फोर। फिर सिक्स देखो, सिक्स तो वन टाइम ही है। सेवन देख लो, सेवन वन टाइम ही है। फिर देख लो एट है नहीं, नाइन और टेन वन वन टाइम। तो यहां पर देखो ये आ रहा है टू टाइम, ये आ रहा है थ्री टाइम, तो सबसे ज्यादा कौन सा डिजिट रिपीट हो रहा है, फ्रीक्वेंसी जिसकी ज्यादा है वो है फोर। तो यहां पर हमारा जो जेड हो गया वो क्या हो गया, फोर। तो ये सबसे इजी तरीका है इंडिविजुअल सीरीज से आपका mode कैलकुलेट करने का।
इसमें क्या कीजिए बेटा, सबसे पहले ले लीजिए आप क्लास, सॉरी आप एक्स लिख दीजिए, एक्स कितना है देखो, इसको थोड़ा अच्छे से समझना, ठीक है, बढ़िया है। X, x zero one two three four five six seven. फिर आई हमारी फ्रीक्वेंसी, फ्रीक्वेंसी है four five seven six eight seven eight five. देखो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी किसकी है, कौन से एक्स की सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है? जो जीरो है वो चार बार रिपीट हुआ है, तो इसकी तो चार ही फ्रीक्वेंसी है। वन जो है वो फाइव टाइम हुआ है, हाँ ये ठीक है। टू जो है सेवन टाइम हुआ है, ओके। थ्री जो है वो सिक्स टाइम रिपीट हुआ है, फोर जो है एट टाइम रिपीट हुआ है, तो मुझे एक तो ये मिला। और फाइव जो है सेवन टाइम, सिक्स जो है एट टाइम, सेवन जो है फाइव टाइम। तो एक्स वैल्यू में सबसे ज्यादा रिपीट होने वाली वैल्यू कौन सी है जिसकी सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है? तो सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी देखो कौन सी है, ये एक ये एट ये रहा, तो दो एट है जिसकी सबसे ज्यादा फ्रीक्वेंसी है ना, एक ये एक ये। तो यहां पर हमारा जेड फोर भी हो सकता है, हमारा जो जेड है वो सिक्स भी हो सकता है। जेड मतलब हमारा mode, हमारा mode फोर भी हो सकता है, हमारा mode सिक्स भी हो सकता है, क्योंकि इन दोनों की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, ठीक है। लेकिन दोनों में से कौन सा होगा? अगर फोर नाइन टाइम होता ना तो हम चलो डिसाइड भी कर लेते कि फोर जो है वो नाइन टाइम हो गया सबसे ज्यादा, तो फोर हो गया हमारा mode. बट दो आ रहे हैं ना, तो अब हम सिक्स को mode माने या फोर को mode माने, क्योंकि सिक्स भी एट टाइम रिपीट हो रहा है, उसकी फ्रीक्वेंसी भी एट है, फोर की भी फ्रीक्वेंसी एट है। तो इस केस के अंदर हम क्या करेंगे, पेयर्स बनाएंगे। कैसे? सबसे पहले बनाएंगे हम टूज की, टूज कैसे, दो दो डिजिट लेंगे फ्रीक्वेंसी के, ठीक है। यहां पे ले रहा हूं जैसे मैं फोर और फाइव, फोर और फाइव कितने हो गए बेटा, ध्यान से समझना, समझ में आएगा। फोर और फाइव कितने हो गए सर, ये हो गए नाइन। फिर ले लो सेवन और सिक्स, ग्रुपिंग करेंगे है ना, दो दो की ग्रुपिंग करते हैं, तो सेवन और सिक्स कितने हो गए, ये हो गए थर्टीन। फिर हम ले लेंगे एट और सेवन, एट और सेवन कितने हो गए, ये हो गए आपके फिफ्टीन। फिर ले लो एट और फाइव, तो ये कितने हो गए, एट और फाइव, सर ये हो गए थर्टीन, ठीक है। फिर, फिर सर और टू की ग्रुपिंग करनी है, हाँ टू की ग्रुपिंग या टू बार होगी, टू की ग्रुपिंग कितनी बार करनी है, दो बार करनी है। एक बार तो हमने कर दी, एक बार और करनी है, तो एक बार सेम नहीं करेंगे। अब एक फ्रीक्वेंसी को छोड़ करके, फोर को छोड़ करके फिर ग्रुपिंग करेंगे, तो एक फ्रीक्वेंसी को छोड़ दें तो यहां आ जाएगा फाइव, फिर फाइव और सेवन, सर फाइव और सेवन हो गए ट्वेल्व, ओके।
फिर, फिर है सिक्स और एट, तो सिक्स और एट हो गए आपके फोर्टीन, यस। फिर, फिर आपके सेवन और एट, सेवन और एट, तो ये हो गए पंद्रह। अब ये फाइव एक अकेला रह गया, अगर दो होता तो फाइव और आगे वाली डिजिट ले लेते, तो अब ग्रुप बन नहीं रहा आगे। तो ये हो गया हमने टूज के ग्रुप बना लिए, टू के ग्रुप दो बार, एक बार शुरू से फिर एक बार एक को छोड़ करके। फिर इसके बाद आपको क्या करना है, थ्रीज के ग्रुप बनाने। ये हो गए टू के, अब थ्रीज के। अब थ्री के कितनी बार बनेंगे बेटा, थ्री के थ्री टाइम बनेंगे, ये चीज ध्यान रखना। टू के दो बार, थ्री के तीन बार। अब तीन तीन का ग्रुप ले लेंगे, तो सबसे पहले हो गया आपका फोर, फाइव और सेवन। तो फोर फाइव सेवन कितने हो गए, सात और पांच हो गए बारह, और उसमें फोर करेंगे तो सिक्सटीन, यस। फिर, फिर लेंगे six eight seven, six eight seven, ये एक और ग्रुप बन गया, तो six plus eight plus seven ये हो गया ट्वेंटी वन, ओके। फिर एक और ले लेंगे सेवन एट फाइव, ये भी एक तीन का ग्रुप बन गया, सेवन एट फाइव, तो सेवन प्लस एट प्लस फाइव, तो ये हो गया ट्वेंटी। इस तरीके से ग्रुपिंग करनी है, ठीक है। अभी थ्री की वन टाइम होगी, थ्री की थ्री टाइम होगी, तो अब एक को छोड़ करके फिर करो तो फाइव सेवन सिक्स, यहाँ जगह फाइव सेवन सिक्स, तो five plus seven plus six, तो यह आ गया एटीन। फिर six eight seven, five seven six हो गया, फिर एट सेवन एट, तो यहां से एट सेवन एट, तो ये हो गया एट सेवन एट, ट्वेंटी थ्री। फिर सर अब एक को छोड़ के हो गया, अब थ्री की थ्री टाइम करनी है, दो बार तो कर ली हमने, अब दो छोड़ कर चार को भी छोड़ दो, पांच को भी छोड़ दो, तो सात छह आठ, सेवन सिक्स एट, तो हो जाएगा आपका सेवन सिक्स एट, तो यहां से सेवन सिक्स एट, सेवन सिक्स एट कितने हो गए, seven plus six plus eight, twenty one. फिर सेवन सिक्स एट हो गया, फिर सेवन एट फाइव लास्ट वाला, तो यहां हो जाएगा seven eight five, seven eight five, तो सेवन एट फाइव को करो, देखो एक सेकेंड, ये है ना सेवन, ये रहा सेवन एट और five, seven plus eight plus five, तो ये हो गया ट्वेंटी। तो सर अब इससे कैसे पता चलेगा, अब ध्यान से सुनना, टू की ग्रुपिंग कितनी बार करी, टू टाइम्स, थ्री की थ्री टाइम्स, ओके। अब देखो बेटा यहां पर हम ले लेते हैं, हमारे पास दो है, एक है फोर और एक है हमारे पास एक फोर और एक हमारा Mode बन सकता है सिक्स, क्योंकि दोनों के सबसे ज्यादा नंबर आ रहे हैं ना, फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, इन दोनों में कंफ्यूज है भाई किसको ले हम, तो चलिए एक तो लेते हैं हम फोर और एक है सिक्स, और अब देखते हैं सबसे ज्यादा किसकी है। सबसे ज्यादा यहाँ पर फोर बी की भी एक बार आ रहा है, सिक्स भी बराबर है, दोनों इक्वल है, तो एक एक मार्क्स दोनों को दे देते हैं भाई, एक बार ये एक बार ये, ओके। फिर देखो अब जो हमने टू टू के ग्रुप बनाए हैं उसमें सबसे ज्यादा टोटल कौन सी फ्रीक्वेंसी की आ रही है, जब दो दो के ग्रुप बनाए तो यहां पर आ रही है नाइन, या थर्टीन, या फिफ्टीन, यहां पर थर्टीन, तो सबसे ज्यादा नंबर कहां है, सबसे ज्यादा टोटल कौन सी है जब हमने दो दो ग्रुप बनाए? सर सबसे ज्यादा टोटल है ये रही पंद्रह की। अब इसमें देखो बेटा क्या क्या आ रहा है, एक तो आ रहा है फाइव और एक आ रहा है फोर, एक आ रहा है फाइव और एक आ रहा है फोर, फाइव तो हमने वैसे भी उधर लिया ही नहीं है, तो हमारा फोर आ गया है ना, फोर यहां पर भी सेलेक्ट हो गया, तो इसका मतलब फोर को हम एक और नंबर दे देंगे, ठीक है सर। फिर फिर देखो नेक्स्ट यहां पर ट्वेल्व, फोर्टीन, फिफ्टीन, ये आ गया फिफ्टीन। अब यहां पर फिफ्टीन में कौन कौन से डिजिट है शामिल, एक तो है ये फाइव और एक है सिक्स, वेरी गुड, सिक्स आ गया, तो चलो एक सिक्स को दे देंगे मार्क्स। फिर फिर आ जाओ नेक्स्ट, यहाँ सिक्सटीन, ट्वेंटी वन, ट्वेंटी, तो सबसे ज्यादा कौन सा है ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी वन में देखो क्या क्या है, ट्वेंटी वन के अंदर ये है थ्री, फोर और फाइव, ये देखो सिक्स, एट, सेवन, इनकी टोटली ट्वेंटी वन हुई, थ्री, फोर और फाइव, तो हमारा फोर आ गया, यस फोर ट्वेंटी वन के अंदर आ गया। ओके सर, नेक्स्ट नेक्स्ट देखो बेटा कौन सा, एटीन और ट्वेंटी थ्री, सबसे ज्यादा कौन सा है ट्वेंटी थ्री। अब ट्वेंटी थ्री में तीन चीजें हैं, अब तीन चीजें कौन सी है, एक तो है सिक्स, एक है फाइव और एक है फोर, यानी कि एट सेवन एट ये हमने लिया था, तो सिक्स भी आ रहा है, फाइव भी आ रहा है, फोर भी आ रहा है, तो हमारा फोर और सिक्स ये दोनों ट्वेंटी थ्री के अंदर आ रहा है। आ रहा है कि नहीं आ रहा है? नहीं, ये है हमारा twenty three, yes, eight seven eight, yes, four और सिक्स दोनों आ रहा है, तो हम यहां पर एक नंबर फोर को भी देंगे, और आपको पता है अब तो ये ऐसे काट भी सकते हो, ये फोर इसको और एक इसको। नेक्स्ट नेक्स्ट आ जाता है फिर हमारा लास्ट ट्वेंटी वन और ट्वेंटी थ्री, तो कौन सा ट्वेंटी वन। अब ट्वेंटी वन में देखो बेटा क्या आ रहा है, ट्वेंटी वन जो हमने लिया था वो लिया था सेवन सिक्स एट, तो टू थ्री फोर, ये फोर और आ गया, तो हमारा यहां पर Mode क्या आ रहा है, सबसे ज्यादा कौन सा रिपीट हो रहा है, सबसे ज्यादा रिपीट हो रहा है फोर, कितनी time, one two three four five time, और ये कितनी टाइम आ रहा है थ्री टाइम, तो हमारा Mode क्या हो गया फोर, जेड इक्वल टू फोर। बताओ बेटा, तो कंटिन्यूस सीरीज की पहचान क्या होती है, इसमें क्या दे रखी होती है बेटा, क्लास, ठीक है, तो ये क्लास दे रखी है आपको। अब इससे निकालते हैं Mode, देखो सबसे फर्स्ट हम क्या लिख देंगे यहां पर, क्लास, ज़ीरो से फाइव, फाइव से टेन, टेन से फिफ्टीन, फिफ्टीन से ट्वेंटी, ट्वेंटी से ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव से थर्टी और थर्टी से थर्टी फाइव। और उसके बाद हम लिख देंगे फ्रीक्वेंसी। फ्रीक्वेंसी है three, ten, twenty two, fourteen, four, four के बाद में टू और वन। अब देखो सबसे ज्यादा यहां पर आपको कौन सी क्लास की फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा दिख रही है, साफ दिख रहा है, देखो 22 सबसे ज्यादा है, कौन सी, 10 टू 15। तो आप 10 टू 15 यहां पर आराम से चूज कर सकते हो, लेकिन फिर भी हम 2 की और 3 की ग्रुपिंग करके इसको और कंफर्म कर लेंगे, ठीक है। वैसे इंस्पेक्शन से तो हमें यही पता चल रहा है कि 22 जो है ये फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा आ रही है, तो 10 टू 15 क्लास जो है हमारी ये mode के लिए रेडी हो सकती है और इसके बेसिस पे हम आगे फॉर्मूला लगा के क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। बट फिर भी आप 2 और 3 की ग्रुपिंग करके इसको कंफर्म कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैं 2 की ग्रुपिंग कर लेता हूं। 2 की ग्रुपिंग पता है आपको 2 टाइम होगी, तो सबसे पहले आ जाएगा 3 और 10 13, फिर आ जाएगा 22 और 14, 22 और 14 कितने हो जाएंगे बेटा 14, ये हो गया 36, फिर हो गया 4 और 2 6, अब यहां पर एक बच रहा है तो छोड़ देंगे, फिर एक को छोड़ करके 3 को छोड़ो और फिर ग्रुपिंग कर लो, तो आ जाएगा आपका 10 और 22, 10 और 22 हो गए 32, 14 और 4, 14 और 4 हो गए आपके 18, और 2 और 1 ये हो गए 3। अब 3 3 की कर लेते हैं। अब 3 की देखो 3 10 22, तो यहां आ जाएगा 3 10 22, 3 10 22, हो गया 35, 14 4 2, 14 4 और 2, तो ये हो गया 14 प्लस 4 प्लस 2, ये 20। अब 3 की ग्रुपिंग 3 टाइम होगी तो एक छोड़ के कर लेते हैं, फिर 10 12 14, तो 10 प्लस 22 प्लस 14, तो ये 46, और फिर यहां बचेगा 4 2 1, 4 2 और 1, 4 2 1 7। फिर, फिर 3 की ग्रुपिंग करनी है, एक डिजिट छोड़कर अब दो डिजिट छोड़कर, तो सीधा आ जाएगा 22 14 और 4, तो 22 14 और 4, 22, 14, 4, तो ये हो गया 40। और नीचे यहां पर बच गया 2 और 1 होगी नहीं, तो यहां पर एक ही ग्रुप बन पाएगा थ्रीज का। अब हम क्या करेंगे बेटा, आप देख लो यहां पर, मुझे तो लग रहा है 10 टू 15 सबसे ज्यादा बार आ रहा है, देख लो भले एक बार यहां हो गया 10 टू 15, देखो सबसे ज्यादा बार आ रहा है। 10 टू 15 देखो कितनी बार आ रहा है, 22 बार। देखो यहाँ आ गया 36 के अंदर, एक बार सबसे पहले, एक बार 36 में आ गया। फिर देखोगे आप तो यहाँ आ गया 35 में, ये देखो 22 आ गया 35 में। फिर आप देखोगे आगे 46 में भी आ गया, यस। फिर आप देखोगे आगे 40 में भी आ गया, यस। तो साफ पता चल रहा है कि यहाँ पर जो है सबसे ज़्यादा जो है वो ग्रुपिंग किसकी हुई है, आ, किसका फ्रीक्वेंसी आया है, 10 टू 15 का। इसके अलावा अगर आप चाहो तो इस तरीके से भी कर सकते हो। किस तरीके से, एक और मैं तरीका बता देता हूँ आपको। हो सकता है ये इससे ज़्यादा भी कोई फ्रीक्वेंसी आ रही तो हम कैसे पता करेंगे, है ना। तो हम एक काम कर सकते हैं, जो हमारा ये 3 जो है, 3 है ना, ये 3 जो है कितने में आ रहा है, एक यहाँ ये जो सबसे ज़्यादा इधर 22, तो 10 टू 15 को हम दे देते हैं एक, सबसे फर्स्ट कहा इसको, भाई यहां पर फ्रीक्वेंसी देखेंगे तो सबसे ज्यादा किसकी, इसकी, तो इसको एक दे दिया, ओके ठीक है। अब देखना नेक्स्ट इन सब में ज्यादा कौन सा, 36। अब 36 में कौन कौन सा है, एक तो 22 और 14 है, तो एक ये भी है ये भी है, तो एक मार्क्स इसको एक इसको, दोनों के एक। फिर देखो आगे अगली कौन सी फ्रीक्वेंसी सबसे ज्यादा है, 32। अब 32 किसका है, 10 का और 22 का, तो एक 5 को एक इसको। फिर देखो कौन सा है, 35, 20 और 35 में 35 ज्यादा है, 3 की है, शुरू की 3, तो शुरू के 3 को एक एक दे दो, एक इसको, एक इसको, एक इसको। फिर देखो आपका 46, एक को छेड़ के बाकी तीनों है, एक को छोड़ के बाकी तीनों को, ये ये, अब ये 4 हो गया तो 5 ऐसे आएगा और एक ये। फिर है 40, 40 दो को छोड़ के तीनों, तो दो को छोड़ दिया फिर तीनों, तो ये आ गया 1 2 3। अब देखो सबसे ज्यादा बार फ्रीक्वेंसी किसकी आई है, 1 2 3 4 5 6, 6 टाइम किसकी आई है, 10 टू 15। तो ये हमारी होगी क्लास। अब इसमें से ही हमको mode निकालना है, लेकिन ये mode नहीं है, 10 टू 15 ये तो क्लास हो गई। अब mode कैसे निकालें, तो mode निकालने का फॉर्मूला है। Mode निकालने का फॉर्मूला क्या है मैं बता देता हूँ, सॉरी जेड से इसको दिखाते हैं, median नहीं है mode है, तो हम यहां लिखेंगे Z equal to L one, अच्छा रेड पेन से लिख देता हूं, L one plus delta one upon delta one plus delta two. Delta one, अब ये डेल्टा वन क्या है, डेल्टा टू क्या है, ये मैं अभी आपको बता दूंगा, और इसको मल्टीप्लाई करना है आई से।
ठीक है। अब यहां पर मैं बता देता हूं आपको डेल्टा वन क्या है। डेल्टा वन जो है उसका फॉर्मूला होगा F one minus F zero. Delta two का जो फॉर्मूला है वो भी बता देता हूं, equal to F one minus F two. Sir ये एफ वन एफ टू ये है क्या, अभी बताता हूं। देखो हमारा सबसे ज्यादा Mode के लिए कौन सी क्लास सेलेक्ट हुई है, ये वाली क्लास सेलेक्ट हुई है, ठीक है। तो इसमें जो टेन है, इसमें जो टेन है, ये टेन, ये हो गया आपका L one lower class, okay sir, ठीक है। और सर ये क्या है डेल्टा वन, वो तो उससे निकलेगा, तो वो एफ वन एफ जीरो ये क्या है, तो बेटा देखो इसमें हमको क्या करना है, ये जो है ट्वेंटी टू टेन के जो Mode के लिए हमने क्लास सेलेक्ट करी है उसकी बात कर रहा हूं, Mode के लिए हमने क्लास सेलेक्ट करी है टेन टू फिफ्टीन, इसमें जो सबसे ज्यादा ये है ना ट्वेंटी टू फ्रीक्वेंसी, हाँ ये है आपका एफ वन, इसके ऊपर वाली है एफ जीरो और इसके नीचे वाली है एफ टू। तो अब आराम से आप निकाल सकते हो। डेल्टा वन कैसे निकालोगे, F one minus F zero, तो एफ वन क्या है ट्वेंटी टू, एफ जीरो क्या है टेन, तो आपका डेल्टा वन कितना आ गया ट्वेल्व। डेल्टा टू भी निकाल सकते हो, उसका फॉर्मूला है F one minus F two, F one minus F two, F one है ट्वेंटी टू और एफ टू है फोर्टीन, तो ट्वेंटी टू माइनस फोर्टीन करोगे तो आएगा एट, यस, तो ये आपका डेल्टा वन डेल्टा टू निकल गया। अगर माइनस में आए तो माइनस इग्नोर करना, ये ध्यान रखना आप, माइनस को इग्नोर करना है। अब यहां पर एल वन आ गया प्लस डेल्टा वन, देखो बेटा कितना हमारा ये रहा बारह, डेल्टा वन बारह प्लस डेल्टा टू आठ, मल्टीप्लाई बेटा आई क्या, आई मतलब इनका टाइम इंटरवल, इनके बीच का इंटरवल कितना है टेन टू फिफ्टीन कितना है फाइव का, तो वो हो गया फाइव। अब आप इसको सॉल्व करोगे तो आपका आ जाएगा Mode. अब आपको पता ही है सबसे पहले कैसे सॉल्व करेंगे, बारह और ये हो जाएगा ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाय फाइव, पहले ये सॉल्व होगा फिर जो आंसर आएगा उसमें टेन प्लस आएगा, तो ट्वेल्व में ट्वेंटी का डिवाइड कर दो, मल्टीप्लाई कर दो फाइव से, तो आ गया थ्री प्लस टेन, तो ये आ गया आपका जेड यानी कि mode thirteen, continuous series. Mode कितना आ गया आपका तेरह। ये इसमें आना टेन टू फिफ्टीन के बीच में आता है तेरह, तो टेन टू फिफ्टीन हमें पता तो चल गया कि Mode इस क्लास में, लेकिन कितना है टेन है, इलेवन है, ट्वेल्व है, थर्टीन है, फोर्टीन है, क्योंकि एक्सक्लूसिव है तो फिफ्टीन तो हो नहीं सकता। तो बेटा उसके लिए ये फॉर्मूला लगाएंगे तो ये आ गया थर्टीन, तेरह, ये आ गया हमारा Mode यानी कि जेड। सो आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा। Please like share subscribe comment जरूर कीजिए, आपका सपोर्ट चाहिए, आपके लिए इसी तरीके से लेक्चर्स आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए good bye and thank you.